तो दोस्तो फिर से एक वीडियो ने आप सभी का स्वागत है तो दोस्तो क्या आपको एक सवाल आ रहा है कि हम फॉन पर की इस्टी को डिलीट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं अगर कर सकते हैं तो वो कहा है डिलीट का ओप्शन या कहा से टिंग है जहां से हम उसको डिलीट कर सकते हैं और या तो नहीं कर सकते हैं तो क्यों नहीं कर सकते हैं तो इसी के रिलेटेट ये टॉपिक है ये मैं इसके रिलेटेट बात करने वालों आप से तो बस वीडियो को आखिर तक देखनो तो मेरा नाम है केतन और आप देख रहें इंट्रेस्टिंग चैनल टेक्निकल की तुँ अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ते वीडियो को लाइक कर दो और अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दो तो वीडियो को आगे बढ़ते हैं हम फोंपे की हिस्ट्री को डिलेट कर सकते हैं तो यह में, अप लोगों दिखाने वाला हूँ तो मैं इसलिए आप को स्क्रिन रेक्ररिंग की तरफ में लेकर जाते हूँ तो चलो स्क्रीन रेकर्रिंग स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो यहां पर है हमारा homepage का application इसके अंदर जाते हैं या पे अंदर जाने के बाद कुछ security है हम pin-pin डाल देते हैं या पे यह होने के बाद अपनी history है हम history पर चलते हैं या पे history पर चलने बाद या पे आप लोगों को सबी history शोओगे आपके account में किसी इस्ट्री यहां पर सेव रहती है तो आज मैं आप लोगों को बताता हूं कि हम फुमपे की हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं या नहीं तो यहां पर फर्स्ट पर जाते हैं यहां पर कुछ भी हमको डिलीट करने का ओप्शन कई भी हमको दिखाई नहीं दे रहा है यहां पर कोई भी option नहीं है कि आप उसको delete कर सकते हैं देखो long press करके भी नहीं आ रहा है कही से भी आपको नहीं दिख रहा है कि आप कैसे phone पे की history को delete कर सकते हैं देखो यहापे भी नहीं है और यह तो हो गए contact के आपने कई app में भी पैसे डाले होगे तो वहापे भी आपको कई भी यह three dot दिखाईने दे रहा है कि उसमें हम history को delete कर सकते हैं तो यहापे filter में जाने के बाद क्या कर सकते हैं यहापे fail और apply यहापे यह होने के बाद आपके जिस जो जितने भी payments fail है वो आपको show होंगे यहापे मेरे इतने payment है वो fail हुए है तो उससे वो show कर रहा है तो फिर से एक बार हम successful पर जाकर देखते हैं यहापे successful पर जाकर देखने के बाद यहापे जो भी हमारे payment है वो successful हो गए तो वो यहापे हमें दिखाए देगे और भी कई option है यहापे बस इतना है account upi clear ठीक है तो यहापे हम category में देखते है कि यहापे भी मिलता है क्या नहीं merchant payment यहापे हम merchant को payment करते या किसी दुकान को या किसी shop को हम payment करते तो यहापे इसका history आता है देखो उसके बाद यहापे क्या है money receive आपने money receive क्या है तो वो यहापे आपको show होगा जितने भी time आपने money receive क्या है तो वो आपको यहापे show होगा यहाँ पे bill payment या कुछ किया है recharge वगएरा तो आप यहाँ से देख सकते हूँ तो यहाँ पे मुझे कई भी delete करने का option मिल नहीं रहा है यहाँ पे भी नहीं है और यहाँ पे भी नहीं है तो दोस्तों यहाँ से clear हो जाता है क्या कि हम phone पे की history को delete नहीं कर सकते हैं क्यूंकि कुछ conditions है हम companies को बड़ा बड़ा transaction करते हैं तो उन्होंने जब phone पे एक option डालता है कि history को delete कर दिये जाए तो आपे कुछ problems हो सकती है यहाँ पे हमसे गलत में कई कई वो history cut भी जा सकते हैं तो इसलिए phone पे ने हमको security दी है कि आप उसको अपने account में बने रहने के लिए उसको कही से भी delete करने का option आपको show नहीं हो रहा है यह आपको delete करने का option यहाँ पे नहीं दिया है तो यहाँ से final हो जाता है कि आप phone पे की history को कही से भी delete नहीं कर सकते कुछ भी करो आप यहाँ पे phone पे की history को delete नहीं कर सकते तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कर दो और अपने चैनल को subscribe कर दो मिलते हैं next वीडियो में